आप सभी का RUKMINI PRAKASHAN में स्वागत है। आज हम लोग वॉल्यूम थ्री का सेट नंबर 27 का आज हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो चलिए, आपका पहला क्वेश्चन जो है आपका 41 नंबर है। इसमें कहा जा रहा है कि यदि चीनी के मूल्य में 21 परसेंट की वृद्धि हो जाती है और कोई व्यक्ति अपने खर्च में केवल 12 परसेंट की वृद्धि करना चाहता है तो उसके खपत में कितना परसेंट की कमी होगी। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखते हैं। यहाँ पर आपसे कहा जरा मान लेते हैं कि शुरू में कि सौ रुपया इसका रेट था, तो कितना हो गया, तो हो गया आपको कितना 121 परसेंट हो गया ना। मतलब 21 परसेंट इंक्रीज होगा तो 21 रुपया इंक्रीज होगा तो 100 में जोड़ देंगे। लेकिन वो खर्च करना चाहता है कितना, 12 परसेंट का वृद्धि, मतलब 112 ही खर्च करना चाहता है। ठीक है, तो कितना का कम आपका सामान मिलेगा, तो कितना का कम मिलेगा, तो कमी परसेंट आपको निकालना है। तो कितना का कम मिलेगा, तो नौ रुपया का आपका कम मिलेगा। नौ रुपया का क्या निकलेगा, कमी निकलेगा आपको। ठीक है, नाइन बाई कितना, वन टू वन इंटू क्या, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, तो इसी को जब सोल्व करेंगे तो हम लोग का कितना आएगा, सेवन पॉइंट फोर परसेंट। सोल्व करने पर कितना आएगा, सेवन पॉइंट फोर परसेंट, जो कि आपका ऑप्शन कौन सा, ए आपका दिया जा रहा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 42, 42 में आपसे कहा जा रहा है कि एक वस्तु 25% और 15% की दो क्रमिक छूट के बाद इतना रुपया में बेची जाती है, तो वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा। मान लेते हैं कि वस्तु का अंकित मूल्य कितना है, एक्स रुपया है। अगर एक्स रुपया है तो इस पर 25% का डिस्काउंट, मतलब 25% का मतलब कितना, वन बाई फोर, तो चार रहेगा तो एक कम हो जाएगा, मतलब थ्री बाई फोर हो जाएगा। पंद्रह परसेंट का मतलब आपको तीन बटा कितना होगा, बीस, तो सत्रह बटा कितना, बीस में वो बेचेगा, छूट दे रहा है। तो इसका दाम आ जाएगा कितना आ जाएगा, five three five point five zero आएगा। तो x का वैल्यू जब हम लोग निकालेंगे तो five three five point five into बीस गुने कितना चार और सत्रह गुने कितना हो जाएगा तीन। ठीक है, तो पॉइंट से एक जीरो आपका कैंसिल हो जाएगा, पॉइंट से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, अब सत्रह से इसको तीन से अगर काटते हैं, ठीक है, तो तीन एकम एक बार में कटेगा, ठीक है, तीन एक बार में सात तिरका इक्कीस होगा तो इक्कीस और आठ तिरका कितना होगा चौबीस और पाँच तिहाई कितना हो जाएगा पंद्रह, सत्रह से काट देंगे तो सत्रह एक जीरो कितना आएगा पाँच आएगा। ठीक है, अब कितना से गुना करना है, आठ से गुना करेंगे तो आठ पच्चीस चालीस, मतलब आठ सौ कितना हो जाएगा चालीस रुपया उसका अंकित मूल्य होगा। मतलब ऑप्शन कौन सा, ए आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 43, 43 में आपसे कहा जा रहा है कि बी की तुलना में ए 50% अधिक दक्ष है। ठीक है, 50% अधिक है। ठीक है, तो ए और बी का रेशियो अगर बात करें तो बी अगर 100% अगर है, ठीक है, तो आपका ए कितना 50% अधिक है, तो रेशियो कितना आ जाएगा three is to two, ratio कितना three is to two. B की तुलना में सी 40% कम है, बी की तुलना में सी जो है वो 40% क्या है, कम है, तो 40% कम है मतलब दो का कितना परसेंट 60%, दो का कितना 60%, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 1.2 आ जाएगा, कितना 1.2। तो ये पॉइंट को हटाएंगे तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा, पाँच से काट देते हैं तो रेशियो आपको छोटा करने के लिए तो छः हो जाएगा, चार, सॉरी पाँच से नहीं कैंसिल होगा, इसको चार से कैंसिल करते हैं तो चार से दो होगा पंद्रह और दस और कितना हो जाएगा छः, तो यही रेशियो आया। तो ऐड करेंगे तो पच्चीस, पच्चीस मतलब थर्टी वन, थर्टी वन इफिशियंसी से कहा जा रहा है कि तीनों एक साथ कितना दिन में, तो दस दिन में कंप्लीट करता है, तो दस दिन में तो एक इफिशियंसी से कितना होगा दस गुना कितना हो जाएगा थर्टी वन आएगा। टोटल इफिशियंसी ये है आपका। ठीक है, तो कहा जा रहा क्वेश्चन में कि ए उस कार्य का 150% कितना दिन में पूरा करेगा। तो सबसे पहले ए कितना दिन में पूरा करेगा ए के लिए, तो टोटल हम लोग के पास वर्क कितना है और ए का एफिशिएंसी कितना दिया हुआ, तो ए का एफिशिएंसी 15। ठीक है, लेकिन हम लोग को जो इसका वैल्यू जो आएगा सिर्फ ए उसी काम को कंप्लीट करने में टाइम लेगा, लेकिन क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि डेढ़ सौ परसेंट काम करना है, तो डेढ़ सौ परसेंट यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये कितना हो जाएगा जीरो कैंसिल, एक जीरो कैंसिल हो गया, मतलब थर्टी वन डेज में कंप्लीट कर देगा। कितना थर्टी वन डेज में कंप्लीट कर देगा, मतलब ऑप्शन कौन सा, सी आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर आपका 44, 44 में आपसे रेशियो है तो ए का मतलब कितना लेना है 5 और बी को कितना लेना है 8, ठीक है, और यहाँ पर सी को लेना है 4 और बी को लेना है कितना 3, तो ए बी सी का आपको रेशियो निकालना है। तो A is to B is to C का रेशियो निकालना है, तो फाइव इज टू कितना हो जाएगा 8, और बी का यहाँ पर कितना दे रहा है 3 और सी का कितना है 4, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जानते हैं कुछ नहीं है तो इसको क्या कर देंगे, भर देंगे, फिल कर देंगे। यहाँ पर कितना 3 मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये 32 हो जाएगा, ये 24 हो जाएगा और पाँच तिहाई पंद्रह, ठीक है। तो 15 24 32, ऑप्शन कौन सा, बी आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे कहा जा रहा है 45 में, 45 में आपसे कहा जा रहा है कि ए बी सी कोई त्रिभुज है जिसमें बी सी पर कोई बिंदु P इस प्रकार है कि B P is to P C equal to one is to two, बिंदु Q बी पी पर एक मध्य बिंदु है, तो area of triangle A B Q और area of triangle A B C के बराबर होगा, मतलब रेशियो आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर कोई आपका त्रिभुज है, त्रिभुज बना लेते हैं। कौन त्रिभुज है, ए बी और सी है, ठीक है। कहा जा रहा है कि बी सी पर एक बिंदु P है, मान लेते हैं P यहां पर है, ठीक है, और Q, Q जो है B P, B P का मध्य बिंदु है, Q जो है BP का मध्य बिंदु है, Q यहां पर ले लेते हैं, ठीक है, मध्य बिंदु है, BP का मध्य बिंदु है, मतलब BP का मध्य बिंदु है, ये जितना होगा उतना ही ये भी होगा, ठीक है। और क्वेश्चन में कहा जा रहा कि BP, BP अगर रेशियो कितना है 1 अगर है, तो यहां से लेकर यहां तक का रेशियो PC का कितना है तो 2 है, PC का रेशियो कितना है 2 है। तो area of triangle A B Q, A B Q ये एरिया, ठीक है, मतलब इसका एरिया आपको लेना है पूरा ट्रायंगल का एरिया के बराबर, ठीक है। तो देखिए अगर मान लेते हैं कि इसको भी अगर मिला दिया जाए, मिला दिया जाए, ठीक है, तो एरिया अगर यहाँ पर एरिया कितना आपका, हाइट सबके लिए सेम होगा, तो एरिया भी आपको कि, किस रेशियो में होगा, तो वन इज टू टू के रेशियो में होगा, ठीक है, वन इज टू टू। अगर इसको अगर मध्य बिंदु अगर है तो इसको भी 1, इसको भी 1, मतलब इसको 2 अगर करते हैं, इसको 2, तो ये कितना हो जाएगा 4, इसको अगर हम लोग टू अगर करेंगे, इसको दो से गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा चार। तो इसका रेशियो अगर वन लेके चलते हैं तो ये भी रेशियो वन होगा, तो वन वन कितना हो जाएगा टू, तो इसका रेशियो कितना होगा चार। मतलब अगर त्रिभुज ए बी क्यू और रेशियो आपको त्रिभुज ए बी सी का अगर एरिया अगर हम लोग निकालें, क्या एरिया, ठीक है, तो बेस इसका कितना है वन और इसका टोटल आपका कितना हो जाएगा एक दो और चार कितना छः, यही एरिया होगा, ठीक है। क्योंकि अगर एक ही बिंदु से अगर रहा जाए बेस पर, किसी एक बेस पर ही कहा जाए तो बेस का जो रेशियो होता है वही उसका एरिया का रेशियो होता है। क्यों? तो क्योंकि हाइट सबके लिए क्या होगा, इस त्रिभुज के लिए हाइट एच होगा, इस त्रिभुज के लिए हाइट एच होगा, अब बड़ा वाला त्रिभुज का भी हाइट क्या होगा, एच ही होगा। क्लियर है? तो इस तरह से डायरेक्ट हम लोग क्या चीज करेंगे, ऑपरेट कर लेंगे, इसको वन मान लेंगे तो ये भी कितना हो जाएगा वन। क्यों? क्योंकि मध्य बिंदु है प्रॉपर्टी से, मध्य बिंदु है इसका मतलब क्या है, माध्यिका है। तो किसी भी त्रिभुज के माध्यिका क्या करता है, दो बराबर इक्वल, दो बराबर भागों में क्षेत्रफल को क्या करता है, डिवाइड करता है। अगर इसका वन है तो इसका भी वन होगा, लेकिन इसका भुजा कहा जा रहा था वन, तो दो से गुना कर दिए तो इसको कितना हो जाएगा चार, तो ये कितना हो जाएगा चार। क्लियर है? तो टोटल हो जाएगा छः और इसका रेशियो कितना आ जाएगा वन। ठीक है, इसको ऐसे भी आप बना सकते हैं, बनाना चाहते हैं तो ऐसे भी बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर, ठीक है, अगर प्रोसेस से जाना चाहते हैं लॉन्ग प्रोसेस होगा। ठीक है, ये ए है, यहाँ पर क्या बी है और यहाँ पर सी है, पी यहाँ पर अगर है, ठीक है, और यहाँ पर इसका क्या है क्यू मध्य बिंदु है, इसको मिला दिए, ठीक है, मिला दिए। अब हाइट एक ले लेते हैं हम लोग, हाइट ले लेते हैं इसका, हाइट एच ले लेते हैं, ये हाइट ले लिए, ठीक है। तो अगर area of triangle A B Q बटा area of triangle A B C अगर लेते हैं तो कितना होगा one by two base into height. तो बेस आपका ये कितना दिया हुआ, ये बेस कितना अगर है, अगर इसको अगर हम लोग ये टोटल को अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर x मानते हैं तो ये कितना हो जाएगा टू एक्स होगा, ठीक है। तो ये कितना बेस होगा x बाई टू होगा, तो इंटू कितना x by two into h divide by one by two into इसका बेस कितना हो जाएगा तो x plus x मतलब two x, x plus two x I into h, ये कैंसिल हो जाएगा, one by two one by two cancel हो जाएगा, तो कितना आ गया x by two इंटू ये कितना हो जाएगा वन बाई वन बाई कितना हो जाएगा थ्री एक्स, एक्स एक्स क्या हो गया कैंसिल, ठीक है, तो कितना आ गया one by six, one by six. इसलिए इसका रेशियो जो आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन डी। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 में कहा जाए एक ट्रेन बिना रुके, तो इस तरह का बिना रुके 80 किलोमीटर पर आवर के और रुकने के साथ 72 किलोमीटर पर आवर के औसत गति से चलती है, तो ट्रेन औसतन प्रति घंटा कितने मिनट रुकती है? तो इसके लिए कितना मिनट रुकती है तो निकालने के लिए क्या होता है, S one minus S two by S one, ठीक है, मतलब यहां पर S one, S one greater than क्या होगा एस टू, ठीक है। तो इसको हम लोग सोल्व करते हैं तो कितना आ जाएगा 80 माइनस कितना आएगा 72 बाई कितना 80, तो कितना आ जाएगा वन बाई वन बाई कितना हो जाएगा टेन, आठ घटेगा तो वन, आठ से काटेंगे अस्सी को तो कितना वन बाई टेन। ये क्या आएगा आवर्स में आएगा, घंटा में आएगा, तो मिनट में आंसर देना है तो गुने क्या साठ, मतलब कितना हो जाएगा छः मिनट, क्या हो जाएगा छः मिनट। ऑप्शन कौन सा ए आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है forty three, forty seven number, forty seven number question में ए बी सी दिया हुआ है कितना चार, ए बी सी आपको दिया हुआ है टू, तो कहा जा रहा है कि A Q, A Q plus B Q plus C Q minus three A B C का फॉर्मूला कितना होता है, तो हम लोग जानते हैं ए प्लस बी प्लस कितना सी और A square plus B square plus C square minus A B plus B C plus C A, ठीक है। तो इसका वैल्यू तो हम लोग के पास पता है कितना है four into A square plus B square का वैल्यू इसमें नहीं दिया हुआ, तो उससे हम लोग निकालेंगे। निकालेंगे कैसे, तो A plus B plus C का होल स्क्वायर इक्वल टू कितना होता है A square plus B square plus कितना C square plus two A B plus B C plus C A होता है। तो ये कितना दे रहा है तो चार, चार के स्क्वायर, तो ए स्क्वायर प्लस कितना B square plus C square plus two into इसका वैल्यू कितना दे रहा है दो, तो ये कितना हो गया सोलह, सोलह में से चार चला गया तो कितना बचेगा बारह, A square plus B square plus C square equal to कितना आ गया ट्वेल्व आ गया ना। तो यहां पर ट्वेल्व माइनस इसका वैल्यू कितना दिया हुआ, तो इसका वैल्यू दिया हुआ कितना टू, ठीक है, तो फोर इंटू कितना टेन, डेट मीन्स कितना चालीस, इसका आंसर कितना चालीस, ऑप्शन कौन सा डी आपका सही होगा। क्लियर है?
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका 48 में कहा जा रहा है कि एक 14 सेंटीमीटर ऊंचे एक शंकु के छिनक के दो वृत्ताकार फलक का त्रिज्या इतना और इतना दे रहा है, तो इसका आयतन निकाले। तो छिनक का वॉल्यूम कितना होता है, one by three pi capital R square plus small R square plus capital R into small R into क्या होता है, एच। तो वन बाई थ्री इंटू बाईस बटा सात गुने आर मतलब पाँच के स्क्वायर और प्लस दो के स्क्वायर प्लस पाँच दूना दस, तो पच्चीस, और ये कितना हो जाएगा चार, तो पैंतीस फोर्टी नाइन, ये कितना हो जाएगा थर्टी नाइन। ठीक है, तो यहाँ पर पाँच पच्चीस हो जाएगा और दो चार हो जाएगा, पाँच दूना दस पैंतीस, थर्टी नाइन होगा। और इंटू एच कितना दे रहा है, तो चौदह दे रहा है, इसको काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो दो हो जाएगा, इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा, हो जाएगा ना तेरह। ठीक है, तो ग्यारह गुने इससे दो ले लेते हैं, कितना आएगा फिफ्टी टू, तो टू टू सेवन फाइव, दो सौ की, पाँच सौ कितना होगा बहत्तर, ऑप्शन कौन सा सी। ठीक है, फॉर्मूला पुट करना था। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन 49 नंबर है, ये आपका पास ग्राफ दिया गया है। कहा जा रहा है कि कॉलेज सी में विज्ञान, कॉलेज सी में विज्ञान, विज्ञान यहाँ पर है कि विद्यार्थियों की संख्या कॉलेज में पढ़ने वाले कुल विद्यार्थियों का लगभग कितना परसेंट है। ठीक है, तो टोटल को अगर ऐड करते हैं तो टोटल को ऐड करेंगे तो जीरो और नौ ग्यारह एक हो गया कैरी, और छः और पाँच ग्यारह एक कितना बारह, मतलब अगर परसेंटेज निकालेंगे तो 500, ठीक है, 500 कितना 540 डिवाइडेड बाई 1210 गुने कितना 100, ठीक है, ये कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तो कितना आया five four double zero by एक सौ इक्कीस परसेंट। तो अप्रॉक्स में कहा जा रहा है, अप्रॉक्स में आपसे कहा जा रहा है क्वेश्चन में, तो अप्रॉक्स में जो कहा जा रहा है तो इसका हम लोग लगभग लगभग हम लोग जो कट करेंगे 12 से, ये आपका आएगा 45, अप्रॉक्स में आएगा कितना 45 परसेंट, फोर्टी फाइव परसेंट। ठीक है, अप्रॉक्स वैल्यू कितना आएगा 45 परसेंट, क्योंकि ये चार बार में तो लगाएंगे ही ना, उसके बाद में कितना पांच बार में आपका लग जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, सिंपल है, 50 नंबर ए प्लस बी आपका दिया गया है 8 और ए और बी का वैल्यू जो दिया जा रहा है बत्तीस बटा तीन, तो A cube plus B cube का वैल्यू आपको निकालना है, ठीक है। तो देखिए A cube plus B cube का फॉर्मूला ऐसा पुट करना है कि सिर्फ आपका प्लस के रूप में दिखाई दे और इंटू के रूप में, तो minus three A B A plus क्या बी, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना दे रहा है 8 का क्यूब माइनस थ्री इंटू बत्तीस बटा तीन आ गुने गुने आपको कितना हो जाएगा वैल्यू 8, कैंसिल हो गया। तो 512 माइनस इसका आठ दूना सोलह, एक चौबीस से कितना हो जाएगा 25, घटा देंगे तो कितना आ जाएगा छः, छः उसके बाद में पाँच और दो, दो सौ कितना होगा तो छप्पन। ऑप्शन कौन सा ए आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है। Next question, question number 51 में कहा जा रहा है कि x का मान आपको निकालना है जब इससे 11 से विभाज्य हो, 11 से विभाज्य हो, मतलब 4 6 3 9 3 x और यहां पर 8 है, ठीक है। 11 से विभाज्य है तो 11 से विभाज्य होने के लिए इसका मतलब क्या होता है कि अल्टरनेट, अल्टरनेट का, अल्टरनेट का सम, ठीक है, सम का डिफरेंस अगर 0 रहे या 11 रहे, ठीक है, या 22 हो, ठीक है, तो इसका मतलब वो नंबर क्या होता है, विभाज्य होता है, ठीक है। तो 4 और 3 7, 4 और 3 7 और 3 कितना 10, 18 माइनस कितना हो जाएगा यहां पर 15 प्लस कितना x। इसका अंतर या तो 0 होना चाहिए या तो 11 होना चाहिए या तो 22 होना चाहिए, ठीक है, अंतर। तो 18 लाने के लिए यहां पर कितना, तो 3, क्योंकि 18 लाने के लिए यहां पर 3 वैल्यू चाहिए, 15 में 3 जोड़ेंगे तब जाकर 18 होगा, तो इधर भी 18 इधर भी 18, कितना आ जाएगा 0, यही नजदीक में है, तो इसलिए आपका आंसर कौन सा हो जाएगा 3। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52 में कहा जा रहा है कि 50 विद्यार्थियों की कक्षा में 46% लड़की हैं, शेष लड़के हैं, और लड़कों का औसतन आपको दिया गया है 58, ठीक है, और लड़कियों का अंक का औसत दिया जा रहा है कितना 62, तो पूरी कक्षा में औसतन कितनी होगी।
ठीक है, पूरी कक्षा में औसतन कितनी होगी। तो देखिए यहाँ पर अगर बात करें कि अगर लड़की के संख्या अगर निकालें तो 50 का कितना होगा, 46 परसेंट, मतलब कितना होगा 23। अब बॉय का अगर निकालेंगे, बॉय का संख्या अगर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, 50 माइनस कितना 23, डैट मीन्स 27 हो जाएगा। कितना हो जाएगा 27। इसलिए औसत अगर पूरे क्लास का अगर निकालना है तो औसत अगर निकालना है तो कितना हो जाएगा, तो लड़कों की संख्या का औसतन दिया गया है, तो लड़का का संख्या कितना है 27, तो 27 गुने कितना, तो 58 प्लस 23 गुना कितना होगा, 23 गुना लड़की का कितना दे रहा है 62 डिवाइडेड बाई टोटल संख्या कितना है तो 50। इसी को सोल्व करने पर आपका पूरी कक्षा का औसतन जो है वो आपका आ जाएगा। ठीक है, वो कितना आएगा तो 59.84। ठीक है, मतलब इसमें अगर देखा जाए तो ऑप्शन कौन सा, ए आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही होगा। इजी था, इसमें सिर्फ आपको गुना भागा करना था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपका 53 नंबर क्वेश्चन में आपसे कहा जा रहा है कि दो वर्ष के लिए 12% प्रति दर से एक्स रुपए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दे रहा है। अंतर कितना, तो अंतर आपका 18 दिया जा रहा है। तो हम लोग जानते हैं कि अंतर बराबर क्या होता है, तो 12 बटा दस का स्क्वायर परसेंटेज इक्वल टू कितना होगा 18। ठीक है, तो इसको अगर कट करते हैं, इसको कट करते हैं तो ये 6 होगा, ये कितना आएगा 5 आएगा, आएगा ना, तो 6 और कितना आएगा 5 आएगा दो वर्ष का। तो स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा 36 बटा कितना 25, और 100 उधर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा 1800 हो जाएगा। तो एक बराबर आपका निकालिएगा तो 1800 गुने कितना होगा 25 बटा 36, तो ये कितना आ जाएगा तो आपका आ जाएगा 50, गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा 1250। 1250 ऑप्शन कौन सा ए। यही फॉर्मूला है, आपको ध्यान में रखना है कि अंतर डिफरेंस जो होता है वो क्या होता है आर बाई टेन का स्क्वायर का परसेंटेज। ठीक है, यही आपका डिफरेंस है, इसी बराबर पुट करना है और 100% निकाल देना है। वन निकालने का मतलब क्या है, ये 100% निकाल रहे हैं, 100% का मतलब क्या होता है 100 बाई 100 मतलब 1। ठीक है, इसलिए 1 अगर निकाल रहे हैं तो यही क्या निकलता है, प्रिंसिपल मूलधन आपका निकलता है। क्लियर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका 54 में कहा जा रहा है कि दो वस्तु में से प्रत्येक को, प्रत्येक का मतलब दोनों का एसपी आपस में क्या होगा, बराबर होगा, इतना मूल्य पर बेच दिया गया। उनमें से एक वस्तु का विक्रय मूल्य 14% लाभ पर और दूसरे को 12% क्या हानि पर बेच दिया गया। तो कहा जा रहा है कि विक्रेता को कुल मिलाकर कितने प्रतिशत लाभ अथवा हानि हुई, लाभ अथवा हानि हुई, ठीक है। तो चलिए पहला वस्तु है, इसको हम लोग लाभ पर बेच रहे हैं मतलब 114% और दूसरा वस्तु को हानि पर बेच रहे हैं 12% मतलब 88%, ठीक है। तो ए इज टू बी का रेशियो अगर निकालते हैं तो 88 और ये कितना 114 आएगा, दूसरे काटेंगे तो 4 4 और 5 और कितना आएगा 7, मतलब ये जो रेशियो आया वो क्या आया, सीपी आया, ठीक है। तो जोड़ देंगे तो यहाँ पर कितना आ गया 1 और 5, 100 कितना आया तो 101 आ रहा है, जोड़ने पर कितना 101 आपका आ रहा है। टोटल सीपी, टोटल सीपी कितना है 101 है, ठीक है। अब एसपी हम लोग निकालते हैं तो एसपी तो कहा जा रहा था बराबर, इसलिए कोई एक अगर निकाल लेते हैं एसपी तो 14 का अगर इस पर अगर ए पर देखा जाए तो 14% का प्रॉफिट, 14% का क्या प्रॉफिट बटा में क्या 100, छप्पन छः कैरी कितना 5 और फिर आपका 56 को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 6 1 पॉइंट, मतलब इतना का प्रॉफिट हो जाएगा। जोड़ देंगे तो कितना आएगा 50 6, इसका भी कितना होगा 50 और 16 आएगा, जोड़ देंगे तो 100 और कितना आ जाएगा 32 आ जाएगा ना। तो हम लोग को क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, हम लोग को क्या आ रहा है, लॉस हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लॉस परसेंट अगर हम लोग को निकालते हैं, लॉस हो रहा है मतलब हानि हो रहा है, तो लॉस हम लोग को कितना हो रहा है, क्योंकि ये सीपी है और ये क्या है एसपी है, तो लॉस हम लोग को हो रहा है, तो लॉस कितना आ रहा है तो 8 मतलब 68 पॉइंट में आ रहा है, और सीपी था 101 इंटू क्या 100%, 100% पॉइंट से इसको कैंसिल हो जाएगा तो कितना आ जाएगा zero point zero point zero point approx में 7, अप्रोक्स अगर निकालेंगे तो सेवन परसेंट, सेवन परसेंट का हानि। ऑप्शन कौन सा, सी, ऑप्शन कौन सा सी आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है, इसमें डाटा का यूज नहीं करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जा रहा है 55 में कि ये आपको दिया गया है, क्यू आपको निकालना है, तो एक बार स्क्वायर करेंगे तो x plus one by x root हट जाएगा, तो सेवन रूट सेवन का क्या square minus two, that means कितना आएगा फाइव। एक बार और स्क्वायर करेंगे तो one by x square equal to पाँच के स्क्वायर माइनस टू मतलब पच्चीस, मतलब कितना हो जाएगा तेईस। सॉरी सॉरी यहाँ पर क्यू निकालना था, क्या निकालना है क्यू, हम स्क्वायर निकाल दिए, ठीक है। तो क्यू जब निकालना है तो x का q plus one by x का q अगर निकालते हैं तो पाँच का q minus three into क्या फाइव, फॉर्मूला होता है एक सौ पच्चीस माइनस कितना पंद्रह, तो एक सौ दस हो गया। ऑप्शन कौन सा बी। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिंप्लीफिकेशन है, ठीक है। तो सिंप्लीफिकेशन है तो यहाँ पर आपके पास कितना है 5.8 है और इसको अगर डिवाइड कर देते हैं 3.7 तो कितना बार में दो बार में कट जाएगा, तो पाँच दूना दस प्लस कितना हो गया दस माइनस, और यहाँ पर डिवाइड करेंगे टू पॉइंट कितना फाइव, तो पॉइंट एक जाएगा तो जीरो, ये चार हो जाएगा पाँच हो जाएगा, तो चौबीस मतलब four point eight, four point eight, ठीक है। तो इसको इसको अगर घटाते हैं, घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, तो एक प्लस कितना दस मतलब कितना आंसर, तो ग्यारह। ऑप्शन कौन सा ए। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57 में कहा जाए चीनी के मूल्य में 17% के वृद्धि और व्यक्ति अपने खर्च का केवल 7% के वृद्धि करना चाहता है तो उसको खपत में कितने परसेंट का कमी करना होगा। मतलब सौ रुपये का चीज था, दाम बढ़ गया कितना हो गया 117, लेकिन सात ही बढ़ाना चाहता है सात, तो कितना का कमी करना होगा, कमी परसेंट करना होगा। तो दस रुपया का कम सामान खरीदेगा किससे, तो 170 गुने सत्रह गुने कितना, यही आपका परसेंटेज आएगा, ठीक है। तो इसको अगर अप्रॉक्स में अगर निकालेंगे तो अप्रॉक्स में आपका वैल्यू आ जाएगा, कितना आ जाएगा, तो 8.5 परसेंट, कितना 8.5 परसेंट, जो कि आपका ऑप्शन कौन सा बी। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 58, 58 में कहा जा रहा है कि सत्तर, अ, साठ विद्यार्थी का कक्षा में 40% क्या है, लड़की है। तो लड़की की संख्या जो है 60 का कितना चालीस, चालीस परसेंट मतलब कितना आएगा 24। तो बॉय का संख्या कितना हो जाएगा, तो 60 माइनस चौबीस मतलब आपका कितना हो जाएगा 36, कितना 36, ठीक है। तो कहा जा रहा है कि लड़की का औसतन वजन इतना है और लड़कियों का औसतन इतना है, तो पूरे क्लास का औसत, तो पूरी क्लास का कक्षा का औसत अगर निकालें तो कितना आएगा, तो लड़का का संख्या, लड़का का औसतन कितना दे रहा है, तो आपको 62 इंटू लड़का का संख्या कितना है 36 प्लस लड़की का संख्या कितना, औसतन कितना दिया हुआ 55 इंटू इंटू कितना होगा लड़की का संख्या कितना 24, और टोटल है कितना तो 60, टोटल है कितना 60, ठीक है। तो इसी को मल्टीप्लाई करके ऐड करके आपको डिवाइड जब करेंगे तो हम लोग का जो आएगा वैल्यू वो कितना आएगा, तो 59.2 केजी। कितना आएगा 59.2 केजी, मतलब ऑप्शन कौन सा, ए आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है। इसका आयतन निकालना है किसका, तो छीनक का। तो छीनक का आयतन कितना होता है, one by three pi capital R square plus small R square capital R into small R into क्या होता है एच। तो एक बटा तीन गुने बाईस बटा कितना सात, ठीक है, और पाँच दे रहा है, पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस, और तीन का स्क्वायर नौ, और पाँच तिहाई कितना पंद्रह, पाँच तिहाई पंद्रह होगा। तो ये चालीस मतलब कितना हो गया फोर्टी नाइन इंटू ऊंचाई कितना इक्कीस दे रहा है, तो इक्कीस क्या हो गया कैंसिल हो गया, मतलब बाईस गुने कितना फोर्टी नाइन, तो ग्यारह गुने कितना हो जाएगा तो नाइन्टी एट हो जाएगा। तो अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ सात कैरी एक और नौ एक कितना हो जाएगा दस, मतलब ऑप्शन कौन सा, तो बी। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वस्तु का 30% और 15% क्रमिक छूट देने के बाद इतना रुपए में बेच दिया जा रहा है, तो इसका अंकित मूल्य आपको निकालना है। क्या अंकित मूल्य, अंकित मूल्य आपको निकालना है। तो अंकित मूल्य मान लेते हैं कितना x है, तो x का यहाँ पर 30% छूट मतलब ये आपको कितना तीन बटा तीन बटा दस होगा, सॉरी हाँ तीन बटा कितना दस होगा, मतलब तीस बटा कितना होगा सौ, तो काटेंगे तो तीन बटा कितना होगा दस, तो पहले दस था तो तीन रुपया छूट देगा तो सात, पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट का मतलब तीन बटा कितना होगा बीस, तो पहले बीस था तीन घट जाएगा तो सत्रह, इक्वल टू आपको दे रहा कितना five four seven point four zero दे रहा। तो x का वैल्यू जो हम लोग निकालेंगे five four seven point four into बीस बटा कितना सत्रह, पॉइंट से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो इसको काटेंगे टोटल को तो आपका आ जाएगा कितना, तो नौ सौ बीस, नौ सौ बीस, ऑप्शन कौन सा सी, ऑप्शन कौन सा सी आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो दिया जा रहा है 61 नंबर में, ठीक है, इसका वैल्यू निकालना है। तो A cube plus B cube उसका ऐसा फॉर्मूला लगाना है कि इंटू के रूप में और प्लस के रूप में ही सिर्फ आपको रहे, ठीक है। तो ए प्लस बी का अगर whole cube minus three A B और ए प्लस बी इसका फॉर्मूला होता है। तो छः का क्यूब माइनस थ्री इंटू आठ और गुने में कितना हो जाएगा, तो गुने में आपको सिक्स हो जाएगा, मल्टीप्लाई कितना, तो ए बी का वैल्यू कितना सिक्स, मतलब इसका कितना होता है दो सौ सोलह माइनस, ठीक है, माइनस <clears throat> इसको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा अट्ठारह, ठीक है, तो एक सौ चौवालीस घटा देंगे तो कितना आ जाएगा दो और कितना सात, मतलब कितना आएगा सेवेंटी टू। ऑप्शन कौन सा, ए आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये दिया हुआ स्क्वायर का आपको करना है, तो एक बार स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा x plus one by x equal to two root two का स्क्वायर माइनस कितना टू, डेट मीन्स कितना आएगा चार आठ, आठ माइनस दो मतलब कितना आ गया छः। एक बार और स्क्वायर कर देंगे, स्क्वायर वाला कंसेप्ट यूज कर देंगे तो कितना हो गया छत्तीस, मतलब कितना आएगा चौंतीस। ऑप्शन कौन सा ए आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए का वैल्यू हम लोग को कितना पुट करना है टू और बी का वैल्यू थ्री, तो टू पुट करना है और कितना थ्री, तो पाँच दूना कितना हो गया दस और कितना छः, मतलब चार घटा देंगे तो दो और कितना तीन पुट करना तो पाँच दूना दस और छः मतलब कितना हो गया सोलह, काटेंगे रेशियो एक अनुपात चार, ऑप्शन कौन सा डी। ठीक है, इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ग्राफ से है, कहा जाए कि सभी कॉलेज में, सभी कॉलेज में विज्ञान विषय के कुल विद्यार्थियों का औसत संख्या आपको निकालना है। तो विज्ञान ये दिया जा रहा है, तो टोटल का ऐड करना है, टोटल को हम लोग को क्या करना है ऐड, ठीक है। तो देखिए इसको अगर इसको ऐड कर देंगे तो कितना आएगा सत्तर, और इसको ऐड कर देंगे तो आपको कितना हो जाएगा सत्तर, सत्तर सत्तर कितना हो जाएगा एक सौ चालीस और टू एट ऐड कर देना है तो कितना वन सिक्स एट डिवाइडेड बाई कितना है पांच गो है तो पांच से डिवाइड कर देंगे, कुल औसतन संख्या कितनी होगी।
सभी कॉलेज में विज्ञान विषय के कुल विद्यार्थियों की औसतन संख्या आपको निकालना है। इसमें क्या दिया हुआ है? प्रतिशत दिया गया है, सॉरी एक मिनट, प्रतिशत दिया गया है, इसको रीड करना होगा अच्छा से। देखिए यहाँ पर दिया जाए विद्यार्थी की प्रतिशत विभाजन है, क्या है? प्रतिशत में विभाजन किया गया है, ठीक है। तो आपका ए में कितना होगा, तो 800 का कितना? 25 परसेंट, पच्चीस परसेंट का मतलब एक बटा चार, एक बटा चार, एक बटा चार, चार से विभाजन करेंगे तो कितना आएगा? 2000 आएगा। बी में आपको कहा जा रहा है कि पैंतीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत मतलब कितना? सात बटा बीस, सात बटा बीस, बीस से डिवाइड करेंगे तो ये पाँच हो जाएगा और पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस सौ। सी का ये पैंतालीस प्रतिशत मतलब नौ बटा कितना हो जाएगा? बीस, नौ बटा बीस, ठीक है, नौ बटा बीस होगा, ठीक है। तो इसको अगर इसको बीस से सौ को काटेंगे तो ये कितना आएगा? पाँच, ठीक है। तो ये कितना गुना करेंगे तो पचहत्तर और गुने कितना? नौ, तो कितना हो जाएगा? तो जीरो नौ पचे पैंतालीस के पाँच चार और सिक्सटी थ्री और चार कितना हो जाएगा? तो सिक्स सेवन, ठीक है। और डी में कितना परसेंट? तो अट्ठाईस परसेंट कहा जा रहा है, डी में अट्ठाईस परसेंट कहा जा रहा है। कितना है टोटल? तो अट्ठाईस बटा नीचे सौ और नौ हजार दिए रहा, डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, जीरो नौ बहत्तर सात होगा और नौ दूना अट्ठारह और सात कितना हो जाएगा? पच्चीस, पाँच दो जीरो। ई में, ई के लिए कहा जा रहा है कि पैंतीस प्रतिशत, ठीक है, पैंतीस प्रतिशत, तो पैंतीस बटा कितना? सौ और गुने कितना? ग्यारह हजार, तो दो जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है। जीरो पाँच ग्यारह से गुना करेंगे तो पाँच आठ तीन, ठीक है, कितना हो जाएगा? थ्री एट फाइव जीरो। और टोटल को जोड़ना है, टोटल का कुल कितना होगा विज्ञान में, और जोड़ कर कितना से डिवाइड करना है, तो पाँच से हम लोग को डिवाइड करना है, कितना से? पाँच से हम लोग को डिवाइड करना है। तो टोटल सम जो आएगा, सम करेंगे तो आपका सम करके हम लोग को क्या करना है, टोटल का सम करके टोटल को सम करके हम लोग को क्या करना है, डिवाइड, मतलब कितना 2000 प्लस कितना 3500 प्लस हम लोग को कितना 6750 plus 2520 plus 50 divide by कितना 5। अगर करेंगे 5 अगर करते हैं तो हम लोग का जो आएगा वैल्यू कितना आएगा, तो 3724, 3724 मतलब ऑप्शन कौन सा, सी। कुछ नहीं है इसमें, क्या लिए आपको ऐड करके 5 से डिवाइड करना, औसत निकालना है ना, तो ये परसेंटेज में दिया हुआ था, यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा। आया बात समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है 65 में कहा जाए 2 वर्ष का 12% का अंतर इतना। अभी जस्ट हम बताए थे कि अंतर जो होगा, डिफरेंस जो होगा, आर बाई कितना 10 का स्क्वायर परसेंटेज होगा, ठीक है। तो आपको कितना 12 बटा कितना आ गया 10 का स्क्वायर इक्वल टू परसेंटेज को उस साइड भेज देंगे तो कितना आएगा 4320 आएगा। तो एक बराबर अगर निकालते हैं तो ये कितना हो गया 6 और कितना हो गया 5, तो कितना 4320 into five into five divide by six into क्या 6, ठीक है। तो 6 से काटेंगे तो 6 7 बार में 6 दूना बारह जीरो, फिर 6 से काटेंगे तो कितना आएगा 12, 120 आएगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, इसको गुना करेंगे तो कितना आएगा 600 और पचतीस मतलब 3000 आपका आंसर होगा, ऑप्शन कौन सा सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन है, ठीक है। तो कितना दिया हुआ 3.8, इसको डिवाइड कर देंगे तो फोर पॉइंट, फोर पॉइंट कितना टू, फोर पॉइंट वन है, काटेंगे तो कितना आएगा दो बार में कट जाएगा, तो दो दूना चार प्लस कितना चार माइनस, इसको डिवाइड करते हैं इसको नीचे आ जाएगा तो पॉइंट को एक हटाएंगे जीरो, कितना आ जाएगा दस माइनस दस, ठीक है। तो कितना आपको माइनस दस करेंगे तो अट्ठाईस, अट्ठाईस और प्लस चार मतलब आपका आ जाएगा, ओ पॉइंट है, पॉइंट है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, तो इसको ऐड करेंगे तो 7.8 माइनस कितना 10, तो माइनस कितना आ जाएगा, तो माइनस कितना 2.2.2, ऑप्शन कौन सा बी आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कहा जा रहा कि दो वस्तु में प्रत्येक प्रत्येक का विक्रय मूल्य मतलब एसपी आपका क्या है, बराबर है। एसपी क्या है, दोनों केस में क्या है, बराबर है। एक को 18 परसेंट लाभ पर और 16 परसेंट हानि पर बेचा गया तो कितना परसेंट लाभ या हानि हुआ। तो ए का 18 परसेंट लाभ मतलब 118 और बी का कितना हानि 16 परसेंट मतलब 84 परसेंट, ठीक है। तो ए इज टू बी अगर निकालते हैं तो 84 is to eighty four is to कितना हो जाएगा 118, दो से काटेंगे तो 4 2 आएगा और 5 और 9 आएगा, मतलब टोटल सीपी, ये किसका वैल्यू आया सीपी, तो सीपी आपका कितना हो जाएगा 101, 101 आ जाएगा, ठीक है। एसपी हम लोग निकालते हैं क्या एसपी, और एसपी दोनों केस में क्या होगा तो बराबर होगा, दोनों केस में एसपी क्या होगा बराबर, क्योंकि शुरू में बोल दिया है। तो आपका 42 का कितना 18 परसेंट हम लोग निकालेंगे, तो 18 दूना 36, तीन कैरी, अब 72 मतलब सेवन फाइव बाई कितना होगा 100, मतलब 7.56, ठीक है। तो इसमें अगर जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा तो 49.56 और इसका भी 49 पॉइंट कितना आएगा 56, ऐड करेंगे तो छः छः बारह, एक कैरी एक, नौ नौ अठारह, एक उन्नीस और इतना आ जाएगा। तो हमको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो लॉस भाई कितना का हो रहा है, तो लॉस कितना का हो रहा है तो 88 पॉइंट यहाँ पर 101, इतना लॉस बट्टा में कितना 101, ठीक है, और इंटू में क्या 100। अगर निकालते हैं तो इसका परसेंटेज जो वैल्यू जो आएगा, परसेंटेज जो वैल्यू आएगा वो अप्रोक्स में आएगा 1.9 लॉस होगा, 1.9 का क्या होगा लॉस, अप्रोक्स वैल्यू देख रहे हैं कितना 1.88 है ना, तो ये 1.9 के अप्रोक्स में आपका ये जाएगा, ठीक है, यही आपका क्या होगा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68 में कहा जा रहा है कि बी की तुलना में ए 50% अधिक है, तो बी, तो ये थ्री इज टू कितना हो जाएगा 2। अब कहा जा रहा है कि सी के तुलना में, बी के तुलना में सी 40% कम दक्ष है, 40% कम तो मतलब 60%, 1.2 होगा, पॉइंट को हटा देंगे, दो से काटेंगे तो 15, 10 और 6 आएगा, ऐड करेंगे तो कितना आएगा 31 आएगा, ऐड करेंगे तो 31 टेंस टू कितना दिन में, तो 20 दिन में।
तो टोटल इफिशियंसी, टोटल वर्क होगा 20 गुने कितना 31, टोटल वर्क होगा। सी अकेले उस काम को 30% कितना दिन में पूरा करेगा, तो सी के लिए टोटल काम कितना समय लगेगा, तो 20 गुने कितना 31 डिवाइडेड बाई सी के लिए सी का कितना 6 बट्टा में कितना होगा 6, लेकिन कितना परसेंट 30%, तो 30 बट्टा कितना 100, ठीक है। इसको कित काटने काटेंगे तो कितना आएगा 5, 100 हो गया, कैंसिल हो गया, मतलब 31। ऑप्शन कौन सा डी। क्लियर है, सब क्वेश्चन रिपीट कर रहा है। चलिए ये क्वेश्चन जो आपका है 69 नंबर क्वेश्चन में आपसे कहा जा रहा है कि बिना रुके 80 और रुक कर चले तो 64, तो एक घंटा में जस्ट अभी क्वेश्चन चला था, तो कितना हो जाएगा 80 माइनस सिक्सटी फोर बाई कितना होगा 80, तो घटा देंगे तो कितना आएगा सोलह बटा अस्सी, मतलब एक बटा कितना पाँच घंटा, तो एक बटा पाँच गुने कितना होगा साठ मिनट में आपको आंसर देना है, तो बारह पच्चीस साठ, मतलब कितना मिनट बारह मिनट, एक घंटा में कितना रुकेगा तो बारह मिनट रुकेगा। क्लियर है। चलिए सत्तर नंबर क्वेश्चन में, ठीक है, यहाँ पर देखिए ए क्यू प्लस क्या बी क्यू और plus C cube minus three A B C का फॉर्मूला कितना होता है A plus B plus C और ए स्क्वायर प्लस क्या B square plus C square minus A B plus कितना B C plus C A होता है, ठीक है। तो इसका तो वैल्यू हम लोग को मालूम है कितना छः into A square B square का वैल्यू मालूम नहीं है, तो यहाँ पर A plus B plus C का होल स्क्वायर इक्वल टू कितना होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus B C plus C A. तो इसका वैल्यू कितना दे रहा है छः, छः के स्क्वायर छत्तीस और ए स्क्वायर प्लस कितना B square plus C square plus two into इसका वैल्यू कितना दे रहा है पाँच, तो पाँच दूना दस, दस घटा देंगे तो कितना आ जाएगा छब्बीस। A square plus B square plus C square का वैल्यू कितना आया ट्वेंटी सिक्स और माइनस ये कितना दिया हुआ है वैल्यू दे रहा है कितना पाँच, मतलब छः गुने कितना ट्वेंटी वन, डेट मीन्स कितना हो जाएगा एक सौ छब्बीस। ऑप्शन कौन सा सी आपका बिल्कुल सही होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए आपका सेट कंप्लीट हो गया, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Okay, thank you.